मुसल्मान हो गए, फिजारत पेशा थे, ताइम नहीं था कि अल्ला के नभी की मजिलिस में रोजाना हादरी दे सके हुमरपरी है, बच्चे है, खानना है, बीडिया है, दुनिया की जरूरियात है, फिजारत कर रहे हैं लेकि देखिए कैसे इल्म हासिर करते हैं, एक अंसारी सहावी जो आपका पार्टनर है, वो भी बढ़ी उमर का, अपने अंसारी सहावी से कहते हैं कि हम लोगों की कितनी बड़ी महिलूबी है, क्या मुहायरा, और दीगर सहावे किराम में सुफा के चभूतरे पर बैठे भी ह है, और रात दिन अल्ला के नभी जनाब मुहम्मद रसूल अल्ला के इल्म की मजलिसों में शरीक होते हैं, उनके सीरे इल्म की नूर से भरे जा रहे हैं, और हम दुनिया के अंदर विजात करने के लिए, खुजूरों को बेचने के लिए, बेवपार करने के लिए, रहोंगा, जब शाम को रौट करके विजरस करके आओगे तो जो कुछ मैंने सीखा है, नंदे में नभा लेने के साथ अल्ला के नभी की बातों को तुमें दे दूंगा, और फिर दूसरे दिन मैं आओँगा, तुम अल्ला के नभी की मजलिस में रहोगे, मैं दिजानत करू शाम को रौगा, तो जो मुनाफा मिलेगा, वो तुम्हें दे दूंगा, और अल्ला के नभी की मजलिस में तुमने में रहोगे, तुम मुझे दे देना, इस तरीके से अधरत उमर रजी अल्ला हुदा रहोगे, अपने उस पार्टनर अंसारी सहावी के साथ बारी लगा लि इल्म को सीखने के लिए, अल्ला के नभी की बातों को सीखने के लिए, पौरान को पढ़ने के लिए, हदीस को पढ़ने के लिए, दीन के मसाहिल को सीखने के लिए, यह भी एक तरीका है, अगर आपकी जिन्दगी मसरूफ है, आप इजरस्पहर है, आप दाक्तर है, आप इ जिन्दगी अब अपने शबो रोज के टाइप को इस तरीपे से मैनेज कर सकते हैं। कि आप के दुनिया का तारोबार भी चले और आपकी आखरत के तारलुक से जो इल्म है उसे आप महरूम है उसे भी आप दुनिया की जिन्दगी के अंदर सीख ले।